Hello friends, welcome to my channel. इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत सा मैं thalpos बताने वाली हूँ। इस thalpos की खास बात यह है कि आप इसको जितना भी बड़ा बनाना चाहो उतना बड़ा इसको बना सकते हो। तो इसे बनाने के लिए मैंने ग्रीन और रेड ऊन का यूज़ किया है। आप अपने पसंद के कलर का ऊन यूज़ करके आप इसको बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने one point six zero M M crochet का यूज़ किया है। तो सबसे पहले ग्रीन वाला धागा लेंगे, गांठ लगाएंगे, उसके बाद सात चैन बनाएंगे। सात चैन बनाने के बाद जो फर्स्ट वाला चैन है उसमें हम सिंगल crochet से ज्वाइन करके और एक छोटा सा सर्कल बना लेंगे। सर्कल बनाने के बाद तीन चैन बनाएंगे और फिर उसके बाद डबल crochet बनाएंगे सर्कल से। तो यहाँ पे मैंने कुछ बनाया है, जैसे एक दो तीन चार बनाया, फिर इसके बाद पाँच, ऐसे करके हम यहाँ पे टोटल बीस यानी कि ट्वेंटी डबल crochet एक लाइन में यहाँ पे हम बनाएंगे। तो ये पूरा बना के आगे वाला बताती हूँ। यहाँ पे मैंने टोटल बीस डबल crochet बना लिया। इसके बाद जो यहाँ पे थर्ड चैन है, तीसरा वाला चैन है, वहाँ पे इसको सिंगल crochet से ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद एक दो तीन, फिर यहाँ पे तीन चैन बनाने के बाद सेम स्पेस में एक और डबल crochet बना लेंगे। तीन वाले चैन को भी काउंट करेंगे हम डबल crochet की तरह ही। तो दो डबल crochet हो गए इसमें। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल crochet बनाएंगे, एक दो, दो बनाया इसमें। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में भी दो डबल crochet बनाएंगे, एक दो, दो इसमें भी बना लिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में भी दो डबल crochet बनाएंगे। ऐसे करके हम यहाँ पे जितने भी हमारे पास यहाँ पे डबल crochet है, जितने भी चैन है नीचे वाले लाइन की, उन सब के ऊपर दो दो डबल crochet बनाएंगे। तो पहले वाले लाइन में हमारा बना था बीस डबल crochet, अब इसके ऊपर हम दो दो करके बना रहे हैं। तो ये वाला जो लाइन होगा इसमें टोटल चालीस डबल crochet होगा। तो ये पूरा बना के फिर मैं आगे बताती हूँ। देखिए यहाँ पे चालीस डबल crochet बना लिया मैंने टोटल। इसके बाद जो ये थर्ड चैन है इस पे ज्वाइंट कर लेंगे सिंगल crochet से। यहाँ पे हमारा सेकेंड राउंड जो है ये कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से हम थर्ड राउंड शुरू करेंगे। बहुत सिंपल है इसे बनाना। तो पहले तीन चैन बनाएंगे, फिर इसी वाले चैन में एक और डबल crochet बना लेंगे। यहाँ पे ये देखिए बना लिया यहाँ पे। अब इसके बाद नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल crochet बनाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल crochet बनाएंगे। यहाँ पे एक दो, दो डबल crochet बना लिया। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक बनाएंगे, यहाँ पे एक डबल crochet बनाएंगे और फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल crochet बनाएंगे। इस वाले लाइन में हमें क्या करना है, एक चैन के ऊपर दो डबल crochet बनाना है, फिर उसके नेक्स्ट वाले चैन के ऊपर एक बनाना है, फिर उसके नेक्स्ट वाले पे दो बनाना है। ऐसे करके पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। पूरा ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो तीसरे वाले चैन में इसको सिंगल crochet से ज्वाइन करके थर्ड राउंड कंप्लीट कर लेंगे। कर लिया कंप्लीट। अब इसके बाद फिर तीन चैन बनाएंगे। तीन चैन बनाने के बाद सेम स्पेस में एक और डबल crochet बनाएंगे, दो हो गया।
इसके बाद इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे यहाँ पे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में भी एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो, दो इसमें बना लिया। अब फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे और फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे। तो इस वाले लाइन में हमें एक में दो डबल क्रॉसिया बनाना है और दो चैन में एक एक करके बनाना है। फिर तीसरे वाले चैन में दो बनाना है, फिर आगे के दो चैन में एक एक डबल क्रॉसिया बनाना है। ऐसे करके हम इस पूरे राउंड को कंप्लीट करेंगे। ये हमारा फोर्थ राउंड है। तो ये हमने फोर्थ राउंड कंप्लीट कर लिया यहाँ पे। अब इसको यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे सिंगल क्रॉसिया से थर्ड वाले चैन में, कर लिया ज्वाइंट। अब इसके बाद हम यहाँ पे फिर से तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन बनाया। सेम स्पेस में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, बना लिया। अब इसके बाद इसके नेक्स्ट तीन चैन में एक एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक इसमें बनाया, फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे और फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे। तीन में बनाने के बाद जो चौथा वाला चैन है वहाँ पे दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो, एक ही चैन में दो बनाएंगे। और फिर इसके बाद आगे के तीन चैन में एक एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक में एक बनाया, फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक बनाएंगे। तो इस लाइन में हमें एक चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाना है, फिर तीन चैन में एक एक बनाना है, फिर चौथे में दो बनाना है। ऐसे करके मैंने ये पूरा कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे टोटल पाँच राउंड बनाया है। अब इसके बाद से हम इसमें डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है और बहुत जल्दी बनेगा भी। तो हम रेड वाला धागा लेंगे और इसको एक जगह कहीं पे भी यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे सिंगल क्रॉसिया से। कर लिया ज्वाइंट। ज्वाइंट करने के बाद तीन चैन बनाएंगे और यहाँ से डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक और चैन वाले को काउंट कर लेंगे तो दो हो जाएगा। एक और बनाएंगे, तीन डबल क्रॉसिया हमें बनाना है एक जगह पे, बना लिया। अब इसके बाद यहाँ पे एक दो, दो चैन स्किप करेंगे, तीसरे वाले चैन में फिर से तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो तीन, तीन डबल क्रॉसिया बना लिया। अब फिर से क्या करेंगे, यहाँ पे दो चैन स्किप करके यहाँ पे एक दो, दो चैन स्किप करके तीसरे वाले चैन में फिर से हम यहाँ पे तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो तीन, तीन डबल क्रॉसिया बना लिया यहाँ पे। इसके बाद फिर से हम सेम डिज़ाइन को पूरे लाइन में रिपीट कर लेंगे। यहाँ पे दो दो चैन स्किप करके हम तीन तीन डबल क्रॉसिया बनाते जाएंगे। तो देखिए मैंने ये पूरा बना लिया और धागा को कट कर लिया। अब इसके बाद हम ग्रीन वाला धागा लेंगे। ग्रीन वाला धागा को भी हम कहीं एक जगह पे इसको सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। कर लिया ज्वाइंट।
ज्वाइन करने के बाद यहाँ पे एक, दो दो चैन बनाएंगे, तीन बार यहाँ पे धागे को लपेटेंगे क्रॉसिया में और ये दूसरे वाले डिज़ाइन में एक डिज़ाइन छोड़ देंगे। दूसरे वाले डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ पे जो बीच में स्पेस दिख रहा है वहाँ पे ये बना लेंगे। चार बार में इसको कंप्लीट करेंगे, तीन बार धागा लपेटेंगे, चार बार में कंप्लीट करेंगे। फिर दो चैन बनाएंगे, फिर तीन बार धागे को लपेट के यहाँ पे क्रॉसिया में और फिर इसको चार बार में कंप्लीट कर लेंगे। फिर इसके बाद दो चैन लेंगे, एक दो, दो चैन लेंगे, फिर तीन बार क्रॉसिया में धागे को लपेटेंगे और फिर से इसको चार बार में कंप्लीट करेंगे। फिर इसके बाद फिर से दो चैन लेंगे और फिर इसको यहाँ पे चार बार में कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे टोटल हमें ऐसे छः बनाना है, एक दो तीन, ये चार बन गया, दो और हमें ऐसे बनाना है, दो चैन का गैप लेना है, दो चैन और फिर से यहाँ पे तीन बार धागे को लपेटा क्रॉसिया में, फिर इसको चार बार में कंप्लीट कर लिया। फिर से दो चैन बनाया और फिर यहाँ पे सेम डिज़ाइन को फिर से रिपीट कर लिया। यहाँ पे टोटल पाँच हुए, एक और बनाना है तो एक और बना के और फिर इसके बाद जब ये बन जाएगा डिज़ाइन तो इसके बाद फिर से दो चैन बनाएंगे। यहाँ पे देखिए ये छः कंप्लीट हो गया। छः कंप्लीट करने के बाद दो चैन बनाएंगे और फिर यहाँ से एक डिज़ाइन को छोड़ के दूसरे वाले डिज़ाइन के पास जो स्पेस है वहाँ पे सिंगल crochet से इसको ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये हमारा डिज़ाइन कुछ ऐसे बनेगा। तो अब यहाँ से फिर दूसरा डिज़ाइन सेम हम शुरू कर देंगे, दो चैन बनाएंगे, तीन बार धागा को लपेटेंगे, एक डिज़ाइन छोड़ के दूसरे वाले डिज़ाइन के पास जो स्पेस है वहाँ पे इसको चार बार में कंप्लीट कर लेंगे। फिर से दो चैन बनाएंगे और फिर से हम इसी डिज़ाइन को रिपीट कर लेंगे। तो ऐसे करके हम इस पूरे लाइन को यहाँ तक बना लेंगे। तो पूरा बना के फिर आगे बताती हूँ कैसे बनाना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे पूरा ये कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद हमें फिर से रेड वाला धागा इसमें ज्वाइन करना है। तो इसको हमें यहाँ पे ज्वाइन करना है जहाँ से हमने पहला डिज़ाइन बनाना शुरू किया है। किसी भी एक डिज़ाइन में जो पहला वाला स्पेस है वहाँ पे इसको सिंगल crochet से ज्वाइन कर लेंगे। कर लिया ज्वाइन। इसके बाद तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन बनाया। इसके बाद हम यहाँ पे डबल क्रॉसिया बनाएंगे। तो एक दो चैन वाले को मिला के तीन, तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे पहले वाले में। फिर दूसरे वाले में भी एक दो तीन, तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे। और फिर यहाँ पे जो नेक्स्ट वाला है बीच वाला, यहाँ पे टोटल पांच ऐसे बने हुए हैं। तो जो बीच वाला है उसमें पहले दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर दो चैन बनाएंगे और फिर से सेम स्पेस में ही दो डबल क्रॉसिया और बना लेंगे, एक दो। तो यहाँ पे टोटल दो डबल क्रॉसिया, दो चैन और दो डबल क्रॉसिया बना। फिर इसके नेक्स्ट वाले में क्या करेंगे, तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे और फिर इसके नेक्स्ट वाले में तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे। जैसे हमने इस साइड बनाया था सेम वैसे ही हम इसके दूसरे साइड भी बना लेंगे। यहाँ पे तीन डबल क्रॉसिया बना लिया। अब लास्ट वाले में भी एक दो तीन, तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे।
ये देखिए हमारा एक डिज़ाइन का ये वाला कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरे डिज़ाइन में जाएंगे। बीच वाले स्पेस को हम यहाँ पे स्किप कर देंगे और जहाँ से डिज़ाइन शुरू है उसके पहले वाले में फिर से हम तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर उसके नेक्स्ट वाले में तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे और ये जो हमने यहाँ पे पहले वाले में बनाया था सब में वैसे ही हम यहाँ तक बना लेंगे। तो पूरा बना के फिर आगे बताती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये वाला लाइन कंप्लीट कर लिया। ये हमारा जो thalpos है बिल्कुल परफेक्ट जा रहा है, ना कहीं झोल है ना ज़्यादा खींचा हुआ है। तो आप मेरे ही बताए हुए चैन लोगे तो आपका भी thalpos बहुत ही खूबसूरत बनेगा। तो अब फिर यहाँ से ग्रीन वाला धागा लेंगे और इसको डिज़ाइन के बीच में हम सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइन करेंगे। ज्वाइन करने के बाद छः चैन बनाएंगे, फिर तीन बार धागा को लपेटेंगे और यहाँ से हम इसको चार बार में कंप्लीट कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार बार में इसको कंप्लीट किया। अब दो चैन लेंगे। अब फिर से हम जैसे नीचे वाले डिज़ाइन बनाए थे ना, ग्रीन कलर का जो धागा से बनाए थे डिज़ाइन, सेम वही डिज़ाइन बनाना है, लेकिन हमें यहाँ पे एक चैन बनाना है। नीचे हमने दो चैन का गैप दिया था बीच में, यहाँ पे हम एक चैन का गैप देंगे। ये देखिए हमने चार बनाया, छः बनाना है हमें, तो ये लेके पाँच हो जाएगा। और फिर इसके बाद फिर से एक चैन बनाएंगे और फिर इस डिज़ाइन को एक बार और बनाएंगे। तो यहाँ पे टोटल हमारे पास ये वाला जो डिज़ाइन है वो छः बन जाएगा। छः का एक डिज़ाइन है पूरा कंप्लीट। तो देखिए हमने यहाँ पे छः ऐसे बना लिया। अब इसके बाद हमें कोई चैन नहीं लेना है। अब क्रॉसिया में चार बार धागे को लेना है। पहले हमने तीन बार लिया था, अब चार बार लेंगे। और ये जो यहाँ वाला स्पेस है तो यहाँ पे हमें स्पेस जो गैप है वो ज़्यादा है, तो इसलिए हम चार बार धागे को लेंगे और चार को लेके इसको पांच बार में हम कंप्लीट कर लेंगे, तो इसके बराबर में हो जाएगा। फिर एक चैन लेंगे और फिर से यहाँ पे चार बार धागे को लपेटेंगे और इसको पांच बार में पूरा बना लेंगे। यहाँ पे भी हमें छः बनाना है, ऐसे दो बनाया, फिर एक चैन लेंगे, फिर से यहाँ पे चार बार धागे को लपेटेंगे, इसको पांच बार में कंप्लीट करेंगे, फिर एक चैन लेंगे, फिर यहाँ पे चार बार धागे को लेंगे और इसको पांच बार में कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बार में कंप्लीट किया। फिर एक चैन लेंगे, फिर चार बार धागे को लपेटेंगे और यहाँ पे इसको पांच बार में कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर एक चैन लेंगे और फिर से हम यहाँ पे एक बार और इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो हमारा जो ये छः का डिज़ाइन है, छः का जो सेट है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा।
देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम फिर तीन बार धागा को लेंगे, क्योंकि अब ये वाला जो डिज़ाइन है वो ऊपर से थोड़ा बनेगा तो थोड़ा कम स्पेस लगेगा। तीन बार लेंगे इसको, नेक्स्ट वाले डिज़ाइन के बीच से हम यहाँ पे बना लेंगे, इसको कंप्लीट करेंगे। फिर एक चैन बना के और फिर इस डिज़ाइन को हम पूरा बना लेंगे। तो सेम ऐसे ही हम इस पूरे लाइन को बनाएंगे, पूरा लाइन बना के फिर आगे बताती हूँ। देखिए मैंने ये वाला लाइन कंप्लीट कर लिया है। अब हमें यहाँ पे फिर से अब रेड वाला धागा लगाना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो डिज़ाइन जहाँ से हमने शुरू किया है किसी भी एक डिज़ाइन में यहाँ पे पहले वाले में इसको पहले सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। कर लिया ज्वाइंट। इसके बाद तीन चैन बनाएंगे और डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो डबल क्रॉसिया हो गया। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में जाएंगे, यहाँ पे हम तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो तीन, तीन डबल क्रॉसिया इसमें बनाया। अब इसके बाद ये जो बीच वाला है इसमें हम देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे एक दो, दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, दो चैन बनाएंगे और फिर दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे। बीच वाले में हमेशा हमें ऐसे ही करना है, दो डबल क्रॉसिया, दो चैन और फिर दो डबल क्रॉसिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले में क्या करेंगे, तीन डबल क्रॉसिया बनाएंगे। इस जो हमने बीच वाले डिजाइन के पहले बनाया था ना उसका रिवर्स कर देंगे। पहले हमने दो डबल क्रॉसिया फिर तीन डबल क्रॉसिया बनाया था, इसमें हम पहले तीन डबल क्रॉसिया और फिर दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे। तो ये जो है देखिए हमारा एक डिज़ाइन यहाँ पे ऐसे ये कंप्लीट हो गया। अब हम इसके नेक्स्ट वाले में जाएंगे, तो नेक्स्ट वाले में भी सेम ऐसे ही करना है, पहले दो डबल क्रॉसिया फिर तीन डबल क्रॉसिया फिर दो डबल क्रॉसिया, दो चैन, दो डबल क्रॉसिया और उसके बाद फिर तीन डबल क्रॉसिया फिर दो चैन। तो सेम पैटर्न को ही हमें पूरे लाइन में रिपीट करना है। तो पूरा ये लाइन बना के फिर आगे बताती हूँ कि इस thalpos को और बड़ा कैसे बनाना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये वाला लाइन कंप्लीट कर लिया है। फिर से हमें ग्रीन वाला धागा यहाँ पे ज्वाइंट करना है। जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाया था ना सेम वैसे ही यहाँ पे बनाना है। जैसे ये वाला लाइन हमने ग्रीन वाला बनाया था वैसे ही यहाँ पे बनाना है। डिजाइन के बीच में सिंगल crochet से धागे को ज्वाइंट करेंगे, कर लिया ज्वाइंट। अब इसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः, छः चैन बनाएंगे, तीन बार धागा को लेंगे और यहाँ पे इसको चार बार में बना लेंगे। बना लिया। इसके बाद एक दो, दो चैन लेंगे। पहले वाले लाइन में हमने भी दो चैन बनाया था हर एक के बीच में, तो यहाँ भी इस वाले लाइन में भी हमें सेम वैसे ही रिपीट करना है। तो यहाँ भी दो चैन लेंगे, फिर ये वाला डिज़ाइन बनाएंगे, फिर उसके बाद दो चैन लेंगे और फिर से डिज़ाइन बनाएंगे। ऐसे करके हमें छः बनाना है। छः का सेट बन रहा है एक डिज़ाइन में। तो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार हो गए, ये पाँच हो गए, फिर दो चैन और फिर से ये वाला एक यहाँ पे डिज़ाइन कर लेंगे।
तो यहाँ पे टोटल छः बन गया ऐसे। अब इसके बाद इसको बनाने के बाद यहाँ पे देखिए दो चार छः छः बन गए इसमें भी। अब इसके बाद दो चैन लेंगे, यहाँ पे एक दो, दो चैन लेंगे और यहाँ पे जो स्पेस है वहाँ पे इसको सिंगल crochet से ज्वाइंट कर लेंगे। ये हमारा एक डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। अब फिर हम दो चैन लेंगे और तीन बार धागा को लपेटेंगे। नेक्स्ट वाले डिज़ाइन के बीच में हम फिर से ये वाला डिज़ाइन जो है उसको बना लेंगे। दो चैन लेंगे, फिर से तीन बार धागा को लपेटेंगे, इसको चार बार में कंप्लीट करेंगे। फिर दो चैन लेंगे। दो चैन बनाने के बाद फिर से हम यहाँ पे तीन बार धागा को लपेटेंगे और इसको चार बार में कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हमारा तीन बन गया, ऐसे ही तीन और बनाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे टोटल छः बना लिया ऐसे। अब इसके बाद एक दो, दो चैन बनाएंगे और फिर इस डिज़ाइन के बीच में यहाँ पे जो स्पेस है यहाँ पे इसको सिंगल crochet से ज्वाइन कर लेंगे। फिर दो चैन बनाएंगे, ऐसे ही करके हम इस पूरे लाइन को यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। जब ये पूरा लाइन हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो जैसे हमने ये देखिए पूरा लाइन जब कंप्लीट होगा तो हमने यहाँ पे जो ये वाला रेड वाला लाइन बनाया था ना फर्स्ट वाले में, यहाँ पे सेम ऐसे ही यहाँ पे बनेगा। तीन डबल क्रॉस या फिर तीन डबल क्रॉस या फिर दो डबल क्रॉस या दो चैन दो डबल क्रॉस या और फिर उसके बाद बाकी दो में फिर से तीन डबल क्रॉस या। यहाँ पे बीच वाला डिज़ाइन बनेगा, फिर इसमें तीन और फिर इसमें तीन, ऐसे ही इसमें भी बनेगा, पहले वाले में तीन फिर दूसरे वाले में तीन। तो ऐसे ही करके हम ये पूरे लाइन को कंप्लीट करेंगे। जब ये पूरा लाइन कंप्लीट हो जाएगा तो फिर आगे बताती हूँ कैसे बनाना है। देखिए मैंने यहाँ पे ये पूरा thalpos कंप्लीट कर लिया है। मुझे छोटा सा ही बनाना था इसलिए मैंने थोड़ा छोटा ही बनाया। अगर आपको इसको बड़ा बनाना है तो देखिए ये वाला जो लाइन है इसको हम सेम बनाते जाएंगे, बस यहाँ पे जो दो चैन बनाया था ना वहाँ पे तीन चैन कर देंगे। यहाँ पे जब ये वाला यहाँ पे तीन चैन का गैप दे देंगे, बाकी ये जैसा है वैसे ही रहेगा यहाँ पे। फिर इसके बाद ये वाला लाइन बनाएंगे, रेड वाला लाइन, तो रेड वाले लाइन में भी हमें सेम ऐसे ही ऊपर बनाना है। तो ये आप इसको आप अपने पसंद के हिसाब से इसको जितना बड़ा बनाना चाहे उतना बड़ा बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये जो है झालर बना दिया है, थोड़ा सा बनाया है, बाकी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको झालर को कैसे बनाना है। तो इसे बनाने के लिए क्या करना है, जो डिज़ाइन है उसके बीच में जाना है दो चैन के गैप वाले में, और वहाँ से हमें चैन बनाना है। तो वहाँ से टोटल हम दस चैन बनाएंगे। दस चैन बनाने के बाद चार चैन एक्स्ट्रा और बनाएंगे। चार चैन बनाने के बाद ये जो चौथा चैन बनाया था ना हमने, वहाँ पे इसको सिंगल crochet से ज्वाइन करके एक छोटा सा एकदम सर्कल बना लेंगे। फिर इसके बाद ये धागा को पकड़ के और हम यहाँ पे एक सिंगल crochet बनाएंगे पहले।
देखिए यहाँ पे सिंगल क्रॉसिया बना लिया। अब इसके बाद एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे और इस सर्कल से डबल क्रॉसिया बनाएंगे। एक दो, चैन वाले को काउंट करेंगे तो उसको मिला के हमारे पास टोटल यहाँ पे तीन डबल क्रॉसिया हो गया है। इसके बाद एक दो तीन, तीन चैन लेंगे और यहाँ पे इस सर्कल में सिंगल क्रॉसिया से इसको ज्वाइंट कर लेंगे। तो हमारा ये एक जो डिज़ाइन एक पत्ती है वो कंप्लीट हो गया। इसके बाद फिर से हम तीन चैन लेंगे और फिर से डिज़ाइन को हम रिपीट करेंगे। दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, चैन वाले को काउंट कर लेंगे, तीन हो जाएगा। इसके बाद दो तीन चैन बनाएंगे, एक दो तीन, तीन चैन बनाने के बाद यहाँ पे फिर से हम सर्कल में सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। कर लिया ज्वाइंट। इसके बाद फिर से तीन चैन बनाएंगे और फिर यहाँ पे डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो, दो डबल क्रॉसिया बनाया, चैन वाले को मिला के तीन हो गए। इसके बाद यहाँ पे एक दो तीन, तीन चैन बनाएंगे और इसको सिंगल क्रॉसिया से इसमें ज्वाइंट कर लेंगे। तो हम यह हमारे पास टोटल तीन पत्ती कंप्लीट हो गया। अब जो चैन बनाया था उसको पकड़ के एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। ये देखिए हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम फिर से इस साइड भी दस चैन बना लेंगे। दस चैन बनाने के बाद ये जो डिज़ाइन के बीच में है यहाँ पे इसको सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। कर लिया ज्वाइंट। अब इसके बाद फिर से दस चैन बनाएंगे और ऐसे ही करके जो बाकी का झालर बचा हुआ है वैसे ही हम पूरा इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ। देखिए मैंने ये पूरा कंप्लीट कर लिया है, कितना प्यारा लग रहा है और कितने कम टाइम में बन भी गया था। मैंने इसे टोटल एक दिन में इसको बना लिया था। अगर आपको इसको बड़ा बनाना है तो आप इसको दो दिन में आराम से पूरा बना सकते हो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.